जैसा कि सभी जानते हैं कि आज कल कोरोना माहमारी से मृत्युदर बढ़ती जा रही है कुछ लोग कोरोना संक्रमित मृत्तक व्यक्ती के पास जाना तो दूर की बात लोग व्यक्ती की परिवार से दूर भाग रही हैं तो वहीं दूसरी और कुछ लोग इस समय दूसरों की सहायता के लिए आगे आ रही हैं हम आपको इस वक्त बता रही हैं पीपल्स फिटनेस एंड स्पोर्स डेवलेमेंट ट्रस्ट और गोपी युवक मंडल मंगयाल के बारे में जिनों ने पांचवी बार कुरोना संक्रमित मृतक लोगों को कंधा दिया है इस संस्ता के संचालक गोपाल सिंग के साथ 200 MCV, खिलाडी, विशार शोंकला और सुमित शोंकला द्वारा कोरोना पॉस्टिव महिला को कांधा देकर गाउं बलोटू तक पहुँचा कर महिला के बेटे के हवाले किया गया यह महिला संधूल की रहने वाली थी और अपनी बेटी के पास पिछले दो महिनी से गवाला गाउं में रहती थी बेटी का पूरा परिवार गवाल में कोरोना पॉस्टिव था इस महिला की पिछली रात आकस्मिक मृत्य हुई इसके साथ ही आज पंजाल गाउं में एक अन्य वक्ती जो की कोरोना पॉस्टिव होनी पर विवेकानत अस्पताल पालंपूर में एडमिट थे उनके भी पिछली रात आकस्मिक मृत्य हो गए गोपाल वा उनकी टीम में पंजागल पहुँचकर उनके घर को सेनिटाइज किया गोपाल को जैसे ही आज सुभा इन मृत्यों का पता चला तो वह जोगिंद नगर से लड़ भरोल रवाना हुए स्वेम डेट बॉड़ी के लिए पीपी किट्स मोहिया करवाई और दोनों परिवार का पूर्ण सहयोग किया गया लोग डेट बॉड़ी के लिए आगे आएं मैंने देख है मैं पांच डेट बॉड़ी एपनी टीमों के साथ जला चुका हूँ डेट बॉड़ी से लोग बहुत दूरी बिना के रखते हैं जो की गरत है डेट बॉड़ी से कोई करोना पहलता नहीं है इसलिए लोग डेट बॉड़ी के लिए आगे आएं और लोगों की मदद करें और करोना की भाज़त के लिए मास्क, सोसर डिस्टेंस, हाथों का धोना क्रोना के लिए तन से दूरी रखें ना कि मन से दूरी रखें और मेरा तो एक धे है कि बासु देव कुटुम कम सारा सार मेरा घर है और सब लोग जो हैं भाई भाई हैं उन सब की मदद करना इस मानवत की मदद करना मेरा कर्म ही धर्म लाइफ टाइम्स टीवी के लिए लड़ भडोल से आनिता शर्मा के रिपोर्ट रिष्टों के शुरुआत नाओ इन सोलने इन शिमला